डियर स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में हम स्टार्ट करेंगे एक्सरसाइज 8.4 जो हमारे NCERT class 10th chapter 8 की लास्ट एक्सरसाइज है। इसमें डियर स्टूडेंट्स हमें क्या करना है, कुछ Trigonometric रेशियोज दी गई हैं, जैसे फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, और उनको हमें in terms of another trigonometric function change करना है, लिखना है। तो इसके लिए कुछ आइडेंटिटीज हैं हमारे पास, कुछ फॉर्मूलेज हैं हमारे पास, तो वो हमें जो है लर्न होने चाहिए, पता होने चाहिए। फॉर एग्जाम्पल कुछ है रेसिप्रोकल वाले, for example sine theta is equal to one by cosecant होता है, ठीक है। प्रीवियस जो हमारी चैप्टर की एक्सरसाइजेज हैं उनकी वीडियोस में भी आप जाके देख सकते हैं, मैंने आपको बताया है। और कोसिकेंट जो होगा वो साइन का रेसिप्रोकल हो जाएगा, ठीक है। इसी तरह से ये आपस में चेंज करते हैं वैल्यूज को। इसी तरह सीकेंट थीटा को अगर हम देखें तो one by cos of theta होता है और cos theta one by secant होता है। और टेंजेंट थीटा जो है वो क्या होता है, वन बाई कॉट थीटा, और कॉट थीटा होता है वन बाई टेंजेंट थीटा, ठीक है। ये थ्री हो गए हमारे पास फॉर्मूले। अनदर कौन कौन से हमारे पास आइडेंटिटीज है हमारे पास, sine square theta plus cos square theta is equal to one, और हमारे पास है secant square theta minus tangent square theta is equal to one, और है cosecant square theta minus cot square theta is equal to one. कुछ हमारे पास ये फॉर्मूलाज हैं, ठीक है। इनको हम मॉडिफाई कर सकते हैं अलग-अलग मेथड से। जैसे अगर हमें साइन स्क्वायर की वैल्यू चाहिए तो कॉस स्क्वायर को उधर ले जाएंगे, वन माइनस कॉस स्क्वायर, और साइन की वैल्यू चाहिए तो स्क्वायर रूट लग जाएगा। इसी तरह से सीकेंट स्क्वायर की वैल्यू चाहिए तो टेंजेंट स्क्वायर को हम शिफ्ट कर सकते हैं वन प्लस टेंजेंट स्क्वायर। मतलब अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से हम इनको मॉडिफाई करते रहेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। Express the trigonometric ratios sine A, secant A, tangent A in terms of cot A. हमें इन सबको जो है कॉट पे लेके आना है। कैसे लेके आएंगे? टेंजेंट का सबसे पहले करते हैं। टेंजेंट तो बिल्कुल आसानी से निकाल सकते हैं, tangent is equal to one by cot A. तो एक फंक्शन को तो हमने कर दिया। अब हम साइन को लेके आते हैं। साइन क्या होगा? साइन देखो, साइन से डायरेक्ट हम कॉट पे नहीं जा सकते। साइन से पहले हम कोसिकेंट पे जाएंगे और कोसिकेंट से हम कॉट पे जाएंगे, क्योंकि कोसिकेंट की अगर हम वैल्यू निकालना चाहें तो क्या बनेगी, cosecant theta is equal to one plus cot square theta, है ना। और अगर कोसिकेंट जो स्क्वायर था, स्क्वायर को इस तरफ शिफ्ट करेंगे तो स्क्वायर रूट, तो कोसिकेंट की वैल्यू ये बन जाएगी। तो हम यहाँ लिखते हैं sine A is equal to one by cosecant A and then cosecant A is one by square root one plus cot square A, ठीक है। तो ये हमारा साइन के लिए आंसर बन जाएगा। नेक्स्ट है सीकेंट। तो सीकेंट को देखते हैं कैसे हम एडजस्ट करेंगे। देखो सीकेंट, अ, से हमें जाना है कॉट पे, सीकेंट से डायरेक्ट कॉट पे नहीं जा सकते हम। सीकेंट से हम जाएंगे टेंजेंट पे और टेंजेंट से कॉट पे। तो सीकेंट से टेंजेंट पे जाते हैं पहले। सीकेंट स्क्वायर की वैल्यू हो जाएगी वन प्लस टेंजेंट स्क्वायर, One plus tangent square A, not theta, it is A. अब स्क्वायर जो था इसको शिफ्ट करेंगे तो स्क्वायर रूट बन जाएगा हमारे पास। अब टेंजेंट पे पहुंच गए, टेंजेंट से हम चले जाएंगे कॉट पे। टेंजेंट को क्या लिख सकते हैं, वन बाय कॉट। तो ये हो जाएगा one plus one by cot square A. अब इसके नीचे वन लगा के आप एलसीएम ले लोगे तो एलसीएम हमारे पास अंडर रूट में ही रहेगा, तो ये आ जाएगा कॉट स्क्वायर ए। अब यहां से आप देखें कॉट स्क्वायर ए है तो वन है, तो cot square A as it is plus cot square cot square cancel one, ठीक है। अब स्क्वायर रूट जो होगा उसको हम दोनों को शिफ्ट, अ, दे देंगे अलग अलग से, ऊपर वाली स्टेटमेंट को अलग से स्क्वायर रूट देंगे तो cot square A plus one आ जाएगा। नीचे वाले को जब स्क्वायर रूट देंगे तो नीचे एक सिंगल स्टेटमेंट है कॉट स्क्वायर ए, तो ये स्क्वायर से स्क्वायर रूट कैंसिल, तो इसका फाइनल हमारे पास बनेगा square root cot A plus one divide by cot A, ठीक है। तो ये थ्री वैल्यूज बन गई। टेंजेंट को हम लिख सकते हैं वन बाई कॉट ए, ऐसे ही साइन को this and for secant this one, ठीक है। Next statement question number second है हमारे पास, write all other trigonometric ratios of angle A in terms of secant A. बाकी जितनी भी हमारी Trigonometric रेशियोज हैं उनको सीकेंट ए की फॉर्म में लिखना है। अब बाकी कौन कौन सी है हमारे पास एक बार मेंशन करते हैं। यहाँ पे साइन है, कॉस है, टेंजेंट है, कॉट है और कॉसिकेंट है। मतलब इन सबको हमें सीकेंट की फॉर्म में लेके आना है, ठीक है। अब देखो टेंजेंट कोट एक दूसरे के रेसिप्रोकल है, साइन और कॉसिकेंट रेसिप्रोकल है, तो इन दोनों में से एक वैल्यू हमें निकालनी है, एक टेंजेंट कोट में से निकालनी है, तो ऑटोमेटिकली उसको रेसिप्रोकल करेंगे तो आंसर आ जाएगा, है ना। और एक कॉस की तो डायरेक्ट इसकी रिलेशन है सीकेंट के साथ, तो सबसे पहले हम लिखेंगे कॉस को, cos theta, cos of angle A is equal to one by secant A, तो फर्स्ट वाली हमारी हो गई। नेक्स्ट हम साइन को लेके आते हैं। साइन पे आप देखिए कैसे पहुंच सकते हैं, या फिर टेंजेंट को, मर्जी आपकी। तो साइन को अगर हम देखें तो साइन से हम जा सकते हैं, अ, कॉस पे, और कॉस से सीकेंट पे, है ना। कॉस और सीकेंट आपस में रिलेटेड है। तो यहां से अगर हम साइन की वैल्यू लें तो क्या बनेगी, sine square theta is equal to one minus cos square theta होगा। इसको अगर शिफ्ट करेंगे तो one minus cos square A. अब स्क्वायर जो था इसको इधर शिफ्ट कर देंगे तो स्क्वायर रूट बन जाएगा, है ना। अब कॉस स्क्वायर नहीं चाहिए हमें, सीकेंट चाहिए, तो कॉस स्क्वायर की जगह पे हम लिखेंगे वन बाय सीकेंट स्क्वायर। तो sine A is equal to square root one minus one by secant square A, ठीक है। अब सीकेंट स्क्वायर ए है, एलसीएम लेंगे आप तो बन जाएगा ये हमारे पास sine A is equal to secant square A नीचे रहेगा और यहाँ पे secant square A minus one, ठीक है। अब स्क्वायर रूट जो है वो ऊपर नीचे दोनों को अलग अलग हम अप्लाई करवा देंगे, तो sine A is equal to square root secant square A minus one divided by secant square A पे जब आप स्क्वायर रूट लगाओगे तो ये नीचे कैंसिल हो जाएगा। तो हमारा आंसर बना sine A is equal to square root secant square A minus one divide by secant A, ठीक है। ये साइन की वैल्यू आ गई, तो कोसिकेंट की भी आ गई हमारे पास। Cosecant is the reciprocal of sine, तो हम यहाँ लिखेंगे cosecant A is equal to one by sine A, तो one by sine A that means इसका reciprocal secant A divide by secant square A minus one, ठीक है। तो ये हमारे पास एक रिजल्ट ये बन गया हमारा, नेक्स्ट रिजल्ट ये बन गया हमारा, और फर्स्ट रिजल्ट हम ऑलरेडी ले चुके हैं। तो अब हम टेंजेंट को निकालते हैं, टेंजेंट डायरेक्टली रिलेटेड है इसके साथ, है ना। तो हम यहाँ निकालते हैं टेंजेंट, टेंजेंट स्क्वायर माइनस का है, पूरा सॉल्व करके दिखा देता हूँ एक बार। Secant square A minus tangent square A is equal to one है ना, है ना। अब टेंजेंट स्क्वायर को इधर ले जाते हैं, वन को इधर ले आते हैं, तो ये बन जाएगा tangent square A is equal to secant square A minus one, ये बन जाएगा। अब स्क्वायर को हम शिफ्ट कर देंगे तो ये बन जाएगा स्क्वायर रूट, तो टेंजेंट की वैल्यू भी बन गई, है ना। अब टेंजेंट की बन गई तो टेंजेंट का रेसिप्रोकल होता है कोट, तो इसके नीचे वन लगा के इसका रेसिप्रोकल कर देंगे तो कोट की वैल्यू आ जाएगी हमारे पास, cot A is equal to one by tangent A, that means one by square root secant square A minus one, ठीक है। तो ये हमारा फाइनल सोल्यूशन है फॉर क्वेश्चन नंबर।
डियर स्टूडेंट्स हमें सेकंड।
हमें इनको इवेल्युएट करना है, इनकी वैल्यू हमें फाइंड आउट करनी है। तो यहाँ पे आप देखिए साइन स्क्वायर 63 है और साइन स्क्वायर सेवन ट्वेंटी सेवन है, है ना। अब इनमें ना तो कुछ कैंसिल हो सकता है, ना ही हम इनको ऐड कर सकते हैं, क्योंकि साइन स्क्वायर साइन स्क्वायर और ऐसी कोई आइडेंटिटी भी नहीं है। आइडेंटिटी हमारे पास है sine square plus cos square is equal to one, है ना। तो इनको क्यों ना हम 90 माइनस करके इनकी वैल्यूज को चेंज करें। तो कैसे, साइन स्क्वायर है 63, इसको हम एज इट इज रखते हैं, प्लस साइन स्क्वायर, स्क्वायर को हम ऐसे भी लिख सकते हैं डियर स्टूडेंट्स, 90 माइनस 63 लिख दिया हमने और स्क्वायर को अभी फिलहाल बाहर लिख दिया। आपने एक चीज याद रखनी, बहुत से बच्चे इसमें कंफ्यूज होते हैं, साइन स्क्वायर थीटा लिखो या फिर साइन थीटा स्क्वायर, ये एक ही बात होती है, ये दोनों अलग-अलग टर्म्स नहीं है। बार-बार ब्रैकेट लगाने से बचने के लिए स्क्वायर को यहाँ पे लिख दिया जाता है, तो इसमें कंफ्यूज होने वाली कोई बात नहीं है। डिवाइड बाय यहाँ पे है कॉस स्क्वायर और ये, तो कॉस स्क्वायर को हम चेंज कर देते हैं, cos square 90 माइनस, बहुत से बच्चे पूछते हैं सर कॉस 90 माइनस थीटा होता है, कॉस स्क्वायर तो नहीं होता, तो स्क्वायर को आप ऐसे बाहर भी मेंशन कर सकते हो। इसको 17 को लिख दिया मैंने 90 माइनस 73 है ना, तो स्क्वायर बाहर आ गया, साथ में है प्लस कॉस स्क्वायर 73। अब देखो sine square 63 plus sine 90 minus theta, ये क्या होता है कॉस ऑफ थीटा, तो आप इसको लिखेंगे कॉस 63 और स्क्वायर है तो स्क्वायर यहाँ लिख देते हैं, डिवाइड बाय सेम ऐसे ही कॉस 90 माइनस थीटा क्या होता है साइन थीटा, और थीटा है 73 और स्क्वायर है तो स्क्वायर को यहाँ लिख देते हैं प्लस कॉस स्क्वायर 73। अब ये आइडेंटिटी हमारी बन चुकी है साइन स्क्वायर थीटा, ये एंगल सेम होना चाहिए था तभी आइडेंटिटी काम करती है, अदरवाइज नहीं। Sine square theta plus cos square theta, ये हो गया हमारा 1 divide by sine square theta plus cos square theta 1, तो 1 बाई 1 1, तो फर्स्ट वाले की वैल्यू आ गई हमारी 1। सेकंड में भी यही काम करेंगे हम, साइन 25 है और कॉस, अ, है हमारे पास 65, तो इसको चेंज करते हैं, साइन 25 एज इट इज रखेंगे, कॉस को हम लिख सकते हैं कॉस 90 माइनस 15, ओ सॉरी 25, 65 है तो 25 बनेगा, प्लस इसी तरह से इसको हम चेंज कर सकते हैं कैसे, कॉस, क्योंकि 25 में लिया हमने तो इसको 25 वाले को चेंज नहीं करेंगे, हम 65 वाले को करेंगे, साइन 90 माइनस 25, तो ये बन जाएगा साइन 25 कॉस 90 माइनस थीटा क्या होता है साइन थीटा, तो sine 25 plus cos 25 as it is, और साइन 90 माइनस थीटा होगा कॉस थीटा, कॉस 25। अब आप देखिए साइन 25 साइन 25 दोनों मल्टीप्लाई में है, तो ये हो जाएगा साइन स्क्वायर 25 प्लस ये कॉस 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 स्क्वायर 25, तो sine square plus cos square 1, तो आंसर आ गया 1। तो देखिए कितना हमें काम करना पड़ता है 1 को फाइंड आउट करने के लिए। तो नेक्स्ट हमारे पास 4 पार्ट्स हैं डियर स्टूडेंट्स।
फोर्थ क्वेश्चन में हमारे
फर्स्ट पार्ट है हमें करना क्या है, choose the correct option and justify your answer. Correct option choose करना है लेकिन सॉल्व भी करके दिखाना है कैसे हमने वो चूज किया। तो फर्स्ट है जैसे 9 secant square A minus 9 tangent square है, बिल्कुल सिंपल है। 9 को अगर हम कॉमन निकालें तो यहाँ से बचेगा secant square A minus tangent square A, जो कि होता है 1, तो 9 multiply by 1 is equal to 9, तो करेक्ट ऑप्शन आएगा हमारा बी। ठीक है, नेक्स्ट सॉल्व करते हैं 1 plus tangent theta secant theta, 1 mine, uh, statement I think mistake है, एक बार चेक कर लेते हैं। हाँ, यहाँ पे प्लस है, ठीक है, 1 plus tangent square tangent plus secant, 1 plus cot minus cosecant. ठीक है, अब सॉल्व करते हैं इसको। तो हम देखें यहाँ पे अगर इसको सॉल्व करना है तो सबको एक जैसा कर लेते हैं, साइन कॉस में चेंज कर देते हैं, तो ये बन जाएगा 1 प्लस टेंजेंट होता है sine theta divide by cos theta, प्लस सीकेंट होता है one by cos theta, first bracket में, सेकंड ब्रैकेट में वन प्लस कॉट होता है cos by sine, cos theta by sine theta minus cosecant होता है वन बाय साइन थीटा। अब इस ब्रैकेट में नीचे वन लगा के इनका हम लेते हैं एलसीएम, ठीक है, तो एलसीएम आएगा कॉस थीटा, वन है तो cos theta as it is plus cos है, कॉस है तो ये साइन आ जाएगा, साइन थीटा प्लस कॉस है, कॉस है तो यहाँ से वन। यहाँ से इस ब्रैकेट में देखते हैं फिर से साइन थीटा इसका एलसीएम हो जाएगा, यहाँ से वन है तो बाई वन लगा के देखेंगे तो साइन थीटा आएगा प्लस साइन से sine cancel cos theta minus sine से साइन कैंसिल वन। अब आप देखें क्योंकि इनके बीच में कोई साइन नहीं है तो मल्टीप्लाई है, cos plus sine, sine plus cos, first two word same है। अगर इनको हम एक ब्रैकेट में लें और वन को अलग रखें, ठीक है, इसको भी एक ब्रैकेट में लें और वन को अलग रखें तो a plus b a minus b, formula क्या होता है a square, that is cos theta plus sine theta first का स्क्वायर माइनस सेकेंड वन का स्क्वायर डिवाइड बाय कॉस को साइन से मल्टीप्लाई करेंगे कॉस थीटा साइन थीटा, ठीक है। अब इसको हम यहाँ पे करते हैं, देखो cos theta plus sine theta इसका स्क्वायर है तो a plus b whole square, formula क्या होता है ए स्क्वायर मतलब cos square plus b square that is sine square plus two a b cos theta sine theta, ठीक है, और माइनस में है वन स्क्वायर तो वन का स्क्वायर होता है वन, और डिवाइड में हम सेम रखेंगे cos theta sine theta, cos theta sine theta. अब आप देखें sine square plus cos square या cos square plus sine square ये होता है वन, तो one plus two cos theta sine theta minus one divide by cos theta sine theta. अब आप देखें वन प्लस का है वन माइनस का है, वन माइनस वन कैंसिल, तो ये बचा है हमारे पास two cos theta sine theta divide by cos theta and sine theta. अब देखो कॉस साइन से साइन कैंसिल, कॉस से कॉस, तो आंसर बचा हमारे पास two, which is the two, option C is correct answer.
third question में देखिए नेक्स्ट।
Students यहाँ पे भी हमें टू ब्रैकेट्स में स्टेटमेंट दी गई है तो ऑप्शन हमें इनमें से सिलेक्ट करना है। अब आप देखिए फर्स्ट सीकेंट टेंजेंट है, नेक्स्ट साइन है, तो सीकेंट टेंजेंट को हम साइन में चेंज, साइन कॉस में चेंज करेंगे। सीकेंट होता है one by cos of angle A, tangent होता है साइन बाय कॉस, तो फर्स्ट ब्रैकेट में ये आ गया। सेकंड ब्रैकेट को एज इट इज रखते हैं वन माइनस साइन ए। अब आप देखें कॉस ए, एलसीएम इनका कॉस ए ही रहेगा, और यहाँ से आ जाएगा वन और यहाँ से प्लस में साइन ए, और बाहर ब्रैकेट में क्या है, वन माइनस साइन ए। अब आप देखिए यहाँ पे हमारा फॉर्मूला बन गया A plus B A minus B. तो फॉर्मूला क्या बनेगा, ए स्क्वायर दैट इज वन का स्क्वायर वन ही होता है, minus B square that is sine square A divide by cos A है हमारे पास, और वन माइनस साइन स्क्वायर क्या होता है, कॉस स्क्वायर। क्यों? क्योंकि sine square plus cos square is equal to one. तो यहाँ से इस आइडेंटिटी से हम बता सकते हैं one minus sine square is equal to cos square A. तो नीचे कॉस ए है, cos A one cos A cancel हो जाएगा, तो कॉस ए हमारे पास आंसर आ जाएगा। That option D is correct. Next है one plus tangent square divide by one minus cot square. तो इसको हम जो है चेंज करेंगे, या तो टेंजेंट में कर लो सबको या कॉट में कर लो, मर्जी है। तो अब इसको टेंजेंट में कर दें तो ये बन जाएगा one plus tangent square A divide by one plus cot square को लिख सकते हैं one by tangent square A, है ना। अब नीचे एलसीएम लेंगे, ऊपर वाले को एज इट इज रखते हैं, one plus tangent square A divide by, इनका एलसीएम लेंगे तो इसके नीचे कुछ नहीं है तो वन, तो यहाँ आ जाएगा टेंजेंट स्क्वायर ए, यहाँ से आ जाएगा tangent square A plus one, है ना। इसका रेसिप्रोकल अगर हम करें तो क्या बनेगा, ऊपर वाली स्टेटमेंट को as it is one plus tangent square A divide by, अब आप देखो क्या बनेगा इसका रेसिप्रोकल, तो ये आ जाएगा टेंजेंट स्क्वायर ए ऊपर divide by tangent square plus one लिखो या वन प्लस टेंजेंट स्क्वायर ए की बात है, तो ये कैंसिल हो जाएगा, तो आंसर आ जाएगा tangent square A option D. ठीक है, इसके और भी मेथड हैं, जैसे आप वन प्लस टेंजेंट स्क्वायर को सीकेंट स्क्वायर लिख सकते हैं, इसको कॉसिकेंट स्क्वायर लिख सकते हैं, फिर वन बाई कॉस करके भी और वन बाई साइन करके भी आप निकाल सकते हैं। तो डियर स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम यहीं तक कंप्लीट करेंगे क्वेश्चन नंबर फोर तक। बाकी जो फिफ्थ के टेन पार्ट्स हैं उसके लिए हमने वीडियो पार्ट टू बनाया हुआ है, तो वो आप हमारे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। तो देखते रहिए और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। धन्यवाद।